Hello dear students, welcome back to our channel GYAN LAB। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं स्टैंडर्ड ट्वेल्थ के Biology के important Diagrams और Questions के रिलेटेड वीडियो। ये वीडियो, ये जो सीरीज़ है ये तीन से चार पार्ट में हम कवर करने की कोशिश करेंगे, कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। आज हम सबसे पहले फोकस करेंगे Biology के स्टार्टिंग टू चैप्टर्स के ऊपर, that is chapter number one reproduction in plants and chapter number two reproduction in animals. इन दोनों चैप्टर्स का अगर वेटेज देखा जाए तो विदाउट ऑप्शन ट्वेल्व मार्क्स का वेटेज है, यानी फर्स्ट चैप्टर सिक्स मार्क्स का है और सेकंड चैप्टर सिक्स मार्क्स का है विदाउट ऑप्शन। और अगर ऑप्शंस के साथ आते हैं तो एट और एट मार्क्स के लिए ये क्वेश्चन आएंगे। तो यानी कि अगर आपके ये दो चैप्टर्स कर, पढ़कर हो चुके हैं, समझ कर हो चुके हैं, प्रैक्टिस करके हो चुके हैं, तो आपके जेब में ट्वेल्व मार्क्स कंफर्म्ड फिक्स है। अस्सी में से बारह मार्क्स कंफर्म्ड है, ठीक, कि इतने मार्क्स मिलेंगे ही मिलेंगे। और ये चैप्टर हमने बहुत पहले कवर कर लिए थे GYAN LAB चैनल पर, तो अब तक अगर आपने इन चैप्टर्स की वीडियो नहीं देखी है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ आप प्लेलिस्ट सेक्शन पे जाइए, वहाँ पर नीचे नीचे आपको reproduction in plants and reproduction in animals के वीडियो देखने को मिल जाएंगे। और अगर चैप्टर हो गया है पढ़ के तो रिवीजन करने के लिए वीडियो देख लो, लेकिन रिवीजन करना है, ठीक है। तो अब देखते देखते हैं, सबसे पहले हम फर्स्ट चैप्टर के बारे में देखेंगे, reproduction in lower and higher plants. इस चैप्टर में अभी आपको जो वन पॉइंट वन है, ये जो टॉपिक है वन पॉइंट वन, ये पूरी तरीके से डिलीटेड है। तो इस टॉपिक से रिलेटेड ना तो कोई आपको डायग्राम करना है और ना ही थियोरी पढ़नी है। टेक्स्ट बुक के पीछे इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन भी नहीं दिया गया है, यानी इस टेक्स्ट बुक के पीछे के जितने भी क्वेश्चंस हैं, एक्सरसाइज क्वेश्चंस, आपको सारे के सारे एक्सरसाइज क्वेश्चन करने हैं। अब एक चीज़ मैं बता दूं, बच्चे मुझसे बार बार पूछते हैं कि क्या मैम सिर्फ एक्सरसाइज के क्वेश्चंस आएंगे बोर्ड में? नहीं, नाइन्टी परसेंट एक्सरसाइज के क्वेश्चंस आते हैं और टेन परसेंट क्वेश्चंस टेक्स्ट बुक के बीच में से आते हैं, यानी कोई डायग्राम या वन सेंटेंस या एमसीक्यू ये टेक्स्ट बुक के बीच में से आता है। तो अस्सी मार्क्स का अगर पेपर है तो उसमें से दस बारह मार्क्स के क्वेश्चन टेक्स्ट बुक के बीच में से आएंगे और बाकी के सत्तर या सिक्सटी एट मार्क्स के क्वेश्चन टेक्स्ट बुक के पीछे से आएंगे। तो टेक्स्ट बुक के पीछे से नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन आते हैं और टेन परसेंट क्वेश्चन टेक्स्ट बुक के बीच में से आते हैं, जिनमें से थिंक वो ऑलवेज रिमेंबर वाले में से कुछ पूछा जा सकता है या कैन यू रिकॉल में से पूछा जा सकता है। तो जो भी बॉक्सेस होते हैं वो भी आपको एक बार रीड करके रखना पड़ता है, ठीक है। और एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारे इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है, क्यूरियोसिटी बॉक्स हो गया, ऑलवेज रिमेंबर हो गया, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो देखो अभी वन पॉइंट वन से जो रिलेटेड टॉपिक है उसमें से ये फर्स्ट डायग्राम आपको नहीं करना है, ओके। ये फ्रेगमेंटेशन वाला पार्ट आपको नहीं करना है, ये वेजिटेटिव प्रोपोगेशन का टॉपिक भी नहीं पढ़ना है। तो इसमें कौन सा कौन सा डायग्राम आता है, grafting in rows etcetera etcetera, ये सब आपको नहीं करना है। तो वन पॉइंट वन टॉपिक आपके सिलेबस में से रिड्यूस्ड है, तो वो टॉपिक आपको नहीं करना है। अब बारी आती है वन पॉइंट टू से। तो one point two sexual reproduction in plants के बारे में जो बात की गई है, इसमें ये थ्योरी तो पूरी इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले ये एक्टिविटी वाला जो पार्ट है ये टेंथ स्टैंडर्ड में आपको डायग्राम था, इसकी लेबलिंग भी मैंने बताई है। मैंने जो वीडियोस कवर किए हैं हमारी GYAN LAB चैनल में जो वीडियोस मैंने बनाकर डाली हैं उनमें मैंने इस डायग्राम की लेबलिंग भी दी है। तो ये डायग्राम आपको लेबलिंग करने के लिए आ सकता है।
It can come, it is important. तो ये लेबलिंग एक बार देख के जाना, सारे स्पेलिंग्स प्रैक्टिस करके जाना, ठीक है। ज़्यादा चांसेस नहीं है बट फिर भी एक बार देख के जाओ तो थियोरी भी आपकी स्ट्रांग हो जाएगी। अब उसके बाद आता है सबसे इंपॉर्टेंट डायग्राम। मतलब इस चैप्टर में बहुत सारे ऐसे Diagrams हैं जो बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत सारे Diagrams दिए गए हैं, लेकिन तीन से चार डायग्राम ऐसे हैं जो बहुत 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 इंपॉर्टेंट है और मैं उन्हीं के बारे में बता रही हूँ। तो अभी जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट डायग्राम है that is T S of anther, very important diagram. ये टी एस ऑफ एंथर और डेहिसिस्ट एंथर। अगर आपको anther related structure of anther के ऊपर शॉर्ट नोट आया या आपको सिग्निफिकेंस पूछा गया या आपको पूरा प्रोसेस पूछा गया तो आपको ये डायग्राम ड्रॉ करके बताना ही बताना है। देखो इस डायग्राम में आपको ये सारी लेबलिंग्स, देखो हमेशा ना अगर डायग्राम सिर्फ पूछने के लिए आता है तो तीन मार्क्स का डायग्राम आ सकता है, और अगर ब्रीफ क्वेश्चन पूछा है, जैसे अगर कोई क्वेश्चन पूछा है तो याद रखो आपको क्वेश्चन में भी डायग्राम ड्रॉ करने हैं। Biology में बहुत बार बच्चे पूछते हैं कि मैम आउट ऑफ मार्क्स आ सकता है कि नहीं आ सकता। डेफिनेटली आउट ऑफ मार्क्स आ सकता है, हंड्रेड में से हंड्रेड स्कोर कर सकते हैं, लेकिन हंड्रेड में से हंड्रेड स्कोर करने के लिए एक इंपॉर्टेंट कंडीशन क्या है कि जो भी ब्रीफ क्वेश्चन आपको पूछा गया है उस ब्रीफ क्वेश्चन में आपको डायग्राम ड्रॉ करना बहुत ज़्यादा कंपलसरी है। कैसा भी डायग्राम ड्रॉ करो, मतलब एग्जैक्टली जैसा टेक्स्ट बुक में दिया है वैसा ही कार्बन कॉपी मत बनाओ, अपने हिसाब से थोड़ा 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 दिमाग लगा के नीट देखो what is important in biology, neat diagram and correct labellings, ये दो चीज़ें अच्छे से सुनो क्या बोल रही हूँ मैं। Biology में क्या इंपॉर्टेंट है, नीट डायग्राम यानी साफ सुथरा डायग्राम दिखाई देना चाहिए, ऐसा नहीं कि आपने पूरा यहाँ पर एकदम खिचड़ी पका दी है, ये बिल्कुल अलाउ नहीं होता है। So neat diagram and correct spellings of labellings are important in biology. समझ में आ रही है आपको बात? तो ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर डायग्राम पूछा तो डायग्राम बनाना है और आपको इसमें से कम से कम चार लेबलिंग्स करेक्ट लिखनी है। मैं बच्चों को हमेशा रेकमेंड करती हूँ कि आप अगर दो मार्क्स के लिए डायग्राम आया है तो छः लेबल करो, चार लेबल करेक्ट होगा, दो लेबल अगर रॉन्ग हुआ भी तो उसका मार्क्स नहीं कट होगा, दो लेबल्स हमेशा एक्स्ट्रा करो, ओके। तो ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है और ये डायग्राम भी इंपॉर्टेंट है, इसमें आप एक ही पार्ट का भी अगर बताओगे तो भी चलेगा। तो अब आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट डायग्राम हमने देख लिया, स्ट्रक्चर ऑफ एंथर। अब सेकंड आता है डेवलपमेंट ऑफ मेल गैमेटोफाइट। देखो ये इसका सेपरेट डायग्राम ड्रॉ करने नहीं बोलेंगे, लेकिन अगर आपको थियोरी क्वेश्चन आया कि इन डिटेल आप मेल गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट बताओ, तो थियोरी क्वेश्चन में बताते वक्त देखो ये जो डायग्राम है ये आपको कैसे आ सकता है, थियोरी क्वेश्चन में आ सकता है। तो अगर आपको मेल गैमेटोफाइट से रिलेटेड थियोरी क्वेश्चन आया है तो उसमें ये डायग्राम ड्रॉ करके बताना है। तो इसकी भी प्रैक्टिस, देखो मैं हमेशा बोलती हूँ कि Biology में ना थियोरी रटने बैठोगे तो बिल्कुल याद नहीं होगा। कॉन्सेप्ट को समझो, फ्लो चार्ट बनाओ और डायग्राम की मदद से कॉन्सेप्ट को समझो। अगर आप सिर्फ थियोरी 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 के बेसिस पर ही अपना सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करोगे तो कुछ याद नहीं होगा, कुछ याद रहेगा भी नहीं, इतना ज़्यादा थियोरी है। तो कॉन्सेप्ट समझ के लो कि क्या होता है मेल गैमेटोफाइट, कैसे बनता है, फिर उसका फ्लो चार्ट बनाओ। मैंने इस चैप्टर्स में आधे से ज़्यादा कॉन्सेप्ट फ्लो चार्ट बना बना कर ही समझाए हैं, तो मेरी वीडियोस देखो, आपका सारा रिविजन हो जाएगा, ओके।
आपको दोबारा बुक खोलने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी अगर आप मेरे वीडियोस अच्छे से देख लोगे तो। टू की स्पीड पे देखो, जिनका ये चैप्टर हो गया है वो टू की स्पीड पे देखो, लेकिन एक बार वीडियो जरूर देखो, आपका रिवीजन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो देखो जब थियोरी Questions आते हैं तो थियोरी Questions में ऐसा डायग्राम बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इनकी लेबलिंग एग्जैक्ट नहीं करोगे तो भी चलेगा, दो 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 लेबलिंग्स आपने की तो भी चलेगा, लेकिन याद रखो जो भी लेबलिंग करो करेक्ट स्पेलिंग के साथ करो। अभी मेरा नाम अंजलि है, मैंने अपनी स्पेलिंग में से लास्ट का आई हटा दिया तो अंजलि की जगह अंजल बन जाएगा, कितना कॉमिक नाम हो जाएगा, मेरे नाम का मतलब ही बदल जाएगा। इसीलिए इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप लेबलिंग करते वक्त एक एक स्पेलिंग, एक एक अल्फ़ाबेट का ध्यान रखो। तो ये डायग्राम आपको स्पेसिफिकली अलग से ड्रॉ करने नहीं बोलेंगे, लेकिन थियोरी क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। अब इस चैप्टर का जो second very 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 important question है, second very very important question जो है दैट इज एनाट्रोपस ओव्यूल। इसका डायग्राम 2017 के पेपर में पूछा गया था, इसीलिए मैं आपको बोल रही हूँ कि ये डायग्राम ड्रॉ करना बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब प्रीवियस टू प्रीवियस ईयर ये क्वेश्चन आया था कि एनाट्रोपस ओव्यूल का दो मार्क के लिए स्ट्रक्चर बताओ, तो आपको कम से कम छः लेबलिंग करनी है, करेक्ट लेबलिंग करनी है। और ज़्यादा देखो कुछ है भी नहीं डायग्राम में कॉम्प्लिकेटेड, बराबर से आप सारे इंटीग्यूमेंट्स बनाओ, बराबर से आप एंटीपोडल सेल्स का लेबलिंग करो। देखो ये लेबलिंग करते वक्त ध्यान देना कि मिडल सेल जो है उसको एग लेबल करना और साइड साइड के जो सेल्स हैं उनको सिनर्जिड लेबल करना। बच्चे इधर पे खिचड़ी पका देते हैं और किसी के साथ भी कुछ भी एरो निकाल देते हैं, तो ऐसा करोगे तो टीचर भी एग्जाम में खिचड़ी पकाएगी और आपको मार्क्स जीरो दे देगी। तो डायग्राम में ना मैं बार बार बोल रही हूँ, neatness is very important and correct labelling is very important. So this diagram is very very important, you have to practice this diagram. अगर समझो ये सेपरेटली नहीं पूछा तो थियोरी क्वेश्चन आ सकता है एनाट्रोपस ओव्यूल से रिलेटेड, तो आपको उस टाइम पे भी ये डायग्राम रफली ड्रॉ करके बताना है। अब बारी आती है next, that is development of female gametophyte की। आपको ऐसा हो सकता है कि फीमेल गैमेटोफाइट का थियोरी क्वेश्चन आए तो थियोरी क्वेश्चन में आपको ये पूरा डायग्राम बना के एक्सप्लेन करना है। देखो ऐसा एक क्वेश्चन आता है, diagrammatically explain development of female gametophyte. क्या पूछा जाता है आपको? डायग्रामेटिकली एक्सप्लेन करने बोला जाता है। डायग्रामेटिक एक्सप्लेनेशन मतलब क्या होता है कि पहले पूरा डायग्राम बनाओ, जितना भी डायग्राम आपको दिया गया है पूरा डायग्राम ड्रॉ करो और फिर एक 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 पॉइंट लिख के सात से आठ पॉइंट में आंसर खत्म करो। तो उसमें डायग्राम का भी मार्क्स रहता है और थ्योरी का भी मार्क्स रहता है, और ऐसे क्वेश्चन टोटल चार मार्क्स के लिए पूछे जाते हैं डायग्रामेटिक एक्सप्लेनेशन वाले क्वेश्चन। और सिर्फ डायग्राम अगर पूछा गया है तो दो या तीन मार्क्स के लिए डायग्राम आएगा। ये क्वेश्चन सिर्फ डायग्राम के लिए नहीं आता है, लेकिन इसका डायग्रामेटिक एक्सप्लेनेशन पूछा जाता है, तो it is also very important. अब तक हम तीन important Diagrams देख चुके हैं, कौन सा कौन सा? Structure of anther, anatropous ovule and development of female gametophyte. Development of male gametophyte वाला जो था, ये वाला जो डायग्राम था, ये आपको थ्योरी में ही आएगा, इसका अलग से डायग्राम प्रेजेंटेशन नहीं करने बोलेंगे, ठीक है।
ऑल राइट, अब आगे बढ़ते हैं। देखो अब पॉलिनेशन में जब हम आ जाएंगे तो पॉलिनेशन के टॉपिक्स में जो डायग्राम आपको दिए गए हैं ये आपको ड्रॉ करके कतई नहीं बताना है, बिल्कुल नहीं बताना है। आपको सिर्फ एग्जाम्पल याद रखना है कि विंड पॉलिनेशन का एग्जाम्पल कौन से क्रॉप में देखा जाता है, मेज में। आपको सिर्फ नाम याद रखने हैं, Diagrams ड्रॉ नहीं करना है। हाँ, कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि ऐसे सिंपल Diagrams जो होते हैं, ये डायग्राम आपको पहले से दिए रहेंगे और ऐसा बॉक्स दिया रहेगा और इसके अंदर क्वेश्चन मार्क दिया रहेगा कि बताओ इधर पे क्या आएगा। तो एक बार पढ़ते हो तो पढ़ते पढ़ते एक बार नज़र मार लो, क्या फ़र्क पड़ता है, अच्छा ये ये है, ये ये है, ये है। एग्जाम में जाने से पहले एक बार नज़र मार लो। ये ज़्यादा important Diagrams नहीं है, बट एक बार देख लेना, ठीक है। कोई भी चीज़ इग्नोर करने के लिए अगर होती तो गवर्नमेंट टेक्स्ट बुक में ही क्यों देती, इंपॉर्टेंट है इसीलिए टेक्स्ट बुक में है ना, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। काम चल सकता है अगर आपने ये नहीं किया तो। ये कभी नहीं आएगा, ये कभी नहीं आएगा एग्जाम में, ठीक है। हाँ, ऐसा पूछ सकते हैं, ये डायग्राम देकर ये पूछ सकते हैं कि ये कौन से टाइप का पॉलिनेशन है। आपको क्या पूछ सकते हैं, ये डायग्राम देंगे और आपको नीचे पूछेंगे name the type of pollination which you can see from the given diagram. तो आपको ट्विस्टेड क्वेश्चन आ सकता है कि पिक्चर देके बोला गया है कि अब नाम बताओ कि ये कौन सा पॉलिनेशन है। तो इसीलिए सिर्फ एक बार देख लो, एक बार देख लोगे ना तो अच्छे से दिमाग में याद रहेगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। अब देखो यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक जो है आपका वन पॉइंट एट, 1.8 में से पोलन पिस्टल इंटरैक्शन में से ये डायग्राम जो है ये आपको रफली याद रखना है। अगर आपने एनाट्रोपस ओव्यूल याद रखा है तो आपको ज़्यादा कुछ याद रखने की ज़रूरत नहीं है। जब आपका पोलन ट्यूब नीचे से एंटर करता है तो उसको पोरोगैमी बोलते हैं, जब वो चलाजल एंड से एंटर करता है तो उसको चलाजोगैमी बोलते हैं, और जब वो बीच के इंटीग्यूमेंट्स में से एंटर करता है तो उसको मीसोगैमी बोलते हैं। पूरा एनाट्रोपस ओव्यूल का ही स्ट्रक्चर है, सिर्फ पोलन ट्यूब की एंट्री अलग-अलग तरीके से बताई गई है। तो ये आपको कैसे आएगा, आइडेंटिफाई करने के लिए आएगा कि इनमें से नाम बताओ कि कौन सा डायग्राम का क्या नाम है। आपको नाम पूछने के लिए ये आ सकते हैं। मैं बार-बार बोल रही हूँ, इस चैप्टर में से सबसे important डायग्राम कौन सा है, structure of anther, anatropous ovule, development of female gametophyte. Okay, फिर उसके बाद अब आते हैं डबल फर्टिलाइजेशन पे। This is also very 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 important. ये फोर्थ डायग्राम है जो सबसे इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर का, डबल फर्टिलाइजेशन। या तो प्लांट रिप्रोडक्शन का डबल फर्टिलाइजेशन के ऊपर क्वेश्चन आता है, या तो एनिमल रिप्रोडक्शन में डबल फर्टिलाइजेशन का क्वेश्चन आता है, लेकिन ये क्वेश्चन आता जरूर है। डबल फर्टिलाइजेशन का क्वेश्चन अगर आपको पूछा गया है और बोला नहीं है कि डायग्राम बनाओ तो भी डायग्राम बनाना है। मैंने आपको क्या बोला, Biology में अगर आउट ऑफ स्कोर करना है तो आपको डायग्राम अगर नहीं भी बोला है बनाने के लिए, आपको नहीं बोला है डायग्राम बनाना है, फिर भी थियोरी क्वेश्चन में आपको डायग्राम बनाना कंपलसरी है। थियोरी क्वेश्चन में हमेशा क्या बनाना कंपलसरी है, Diagrams. एक मार्क के क्वेश्चन में डायग्राम मत बनाओ, लेकिन दो मार्क्स, तीन मार्क्स, चार मार्क्स के क्वेश्चन में आपको रफ डायग्राम बनाना बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। Please remember this, okay. So this structure is very very important. इसके सारे लेबलिंग्स अच्छे से याद रखो, कम से कम आपको छह labelling exact word to word रटे होने चाहिए। और स्पेलिंग मिस्टेक्स, जो बच्चे वर्नाक्युलर मीडियम के हैं, Marathi medium, Gujarati medium, Urdu medium, in fact English medium के भी बच्चे, नाम के लिए इंग्लिश मीडियम के होते हैं खाली, उनके भी स्पेलिंग्स बहुत बहुत ज़्यादा रॉन्ग लिखते हैं वो।
तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग प्लीज़ हर स्पेलिंग को टेन टेन टाइम्स लिखकर प्रैक्टिस करो, जैसे बचपन में टीचर डिक्टेशन वर्ड्स कराती थी, ठीक है। तो ये, ये डायग्राम भी इस चैप्टर में से बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपको डायग्राम स्पेसिफिकली नहीं पूछा जाएगा, ये आपको डायग्राम नहीं पूछा जाएगा, लेकिन अगर थ्योरी क्वेश्चन आया तो थ्योरी में आपको ये डायग्राम ड्रॉ करके बताना है, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है, ये भी आपको थ्योरी के साथ ही आएगा, ये आपको एक्चुअली डायग्राम आएगा नहीं। हाँ, ऐसा हो सकता है कि ये डायग्राम दे दें या ये वाला डायग्राम देकर आपको यहाँ पर पूछें कि इधर पे क्या लेबलिंग आएगी, ऐसा हो सकता है। या ये वाला डायग्राम देंगे और बोलेंगे कि इसका लेबलिंग बताओ, इधर ये इसका मतलब क्या, हार्ट शेप जो हॉर्स शू शेप्ड है इसका मतलब क्या, ऐसे डायग्राम देके लेबलिंग पूछ सकते हैं। तो इसीलिए मैं बार बार बोल रही हूँ कि जो इंपॉर्टेंट डायग्राम है वो ड्रॉ कर करके प्रैक्टिस करो, और ये जो थियोरी टाइप वाले Diagrams हैं इनको ड्रॉ करने में टाइम मत वेस्ट करो, लेकिन इनका लेबलिंग ज़रूर एक बार देखो, इन Diagrams को ज़रूर रिवाइज करो। ओके, ऑल राइट। अब आगे, हाँ, तो ये डायग्राम भी आपको थ्योरी में ही आएंगे या आइडेंटिफिकेशन के लिए आएंगे, इनको ड्रॉ करने के लिए नहीं बोला जाएगा। ये डायग्राम ना न्यू है, ये आपके सिलेबस में न्यू डायग्राम है, ये पहले नहीं था, तो ये मेज सीड का डायग्राम भी आ सकता है। So it is also very important diagram. पांच Diagrams हमने देख लिए जो अब तक इंपॉर्टेंट है, structure of anther, anatropous ovule, development of female gametophyte, double fertilization वाला, और ये मोनोकॉट के सीड का diagram. It is, it can also be asked for two marks, या थ्योरी क्वेश्चन में भी आया तो आपको ये ड्रॉ करके बताना पड़ेगा, ठीक है। और ये इसका आपको ऐसा एक साइड का डायग्राम देंगे और आपको बोलेंगे कि इसका लेबलिंग बताओ, तो लेबलिंग के लिए भी आपको ये डायग्राम अच्छे से देख के रखना है, बस that's it from this chapter. तो इस चैप्टर में से हमने पांच कौन से कौन से important Diagrams देखे। सबसे important diagrams structure of anther, anatropous ovule, development of female gametophyte, double fertilization and seed, maize का जो सीड है, ये Diagrams अच्छे से प्रैक्टिस करना है और बाकी के जो Diagrams हैं उनकी लेबलिंग अच्छे से देखनी है, ठीक है। तो इस चैप-, इस एक्सरसाइज में से कुछ भी डिलीटेड नहीं है, सारे Questions पढ़ने हैं इस एक्सरसाइज में से, इसमें से कुछ भी डिलीटेड नहीं है। तो you have to learn everything from the exercise. पहले टेक्स्ट बुक रीड करो, कैसे पढ़ना है मैं वो बता रही हूँ। पहले टेक्स्ट बुक रीड करो, टेक्स्ट बुक के पीछे के एक्सरसाइज Questions देखो और फिर वापस टेक्स्ट बुक रीड करो, ताकि आपका टेक्स्ट बुक के पीछे के Questions भी हो जाएं। टारगेट जो हमने प्रोवाइड किया हमारी टेलीग्राम की ग्रुप है, हमारा टेलीग्राम का जो चैनल है GYAN LAB, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी। अगर आपने अब तक वो ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक पर क्लिक करो, आप टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन कर लोगे। वहाँ पर लिंक्स सेक्शन में हमने Biology part 1, Biology part 2, physics part 1 और फिजिक्स पार्ट 2 सब के सारे चैप्टर्स के टारगेट के नोट्स प्रोवाइड किए हैं। तो जब आप रास्ते में आते जाते हो, स्कूल कॉलेज जाते हो, घर पे टाइम पास करते रहते हो, तो इंस्टाग्राम फेसबुक स्क्रॉल करने के बजाय ये पीडीएफ ओपन करके रिवाइज करते रहने का, ऑब्जेक्टिव रिवाइज करने का, 1 मार्क के सेंटेंसेस रिवाइज करने का, 2 मार्क्स क्वेश्चन रिवाइज करने का, क्योंकि देखो टाइम बहुत कम है और रिवीजन बहुत ज़्यादा करना है, तो जब मौका मिले तब रिवाइज करो, ठीक है। तो पीडीएफ सारे अवेलेबल है हमारी ग्रुप में, बस टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करो, GYAN LAB सर्च करो, आप ऑटोमेटिकली आपको सारी नोट्स मिल जाएंगे।
ठीक है। तो इस चैप्टर में से कुछ भी डिलीटेड नहीं है। देखो मैंने आपको बोला था ना कि ऐसा कुछ आपको वो सबसे पहला डायग्राम जो दिया था फ्लावर का, उसमें से ऐसे कुछ क्वेश्चन आ सकता है, तो ये भी करके जाना है, ठीक है। ऑल राइट, हाँ देखो इधर पे सीड का जो मैंने अभी बोला था कि वो लास्ट में मैंगो सीड जो हमने बोली कि ऐसा कुछ डायग्राम आपको देंगे और उसकी लेबलिंग्स आपको पूछेंगे, तो इसीलिए मैं बार बार बोल रही हूँ कि जो डायग्राम इंपॉर्टेंट मैंने बताए, very very important, structure of anther, anatropous ovule, development of female gametophyte, double fertilization and maize, maize का जो सीड है, ये डायग्राम सहित Diagrams प्रैक्टिस करो और बाकी के जो डायग्राम है उनका लेबलिंग प्रैक्टिस करो, ठीक है। पर सारे Diagrams एक बार देखना है। So this was about first chapter. Now let's move on to the next chapter. Second chapter में क्या बताया गया है, इसमें से भी जो वन पॉइंट, देखो इस चैप्टर का वेटेज विदाउट ऑप्शन सिक्स मार्क्स है, विद ऑप्शन एट मार्क्स है। बहुत ईजी चैप्टर है, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। इसमें जो टू पॉइंट वन का टॉपिक है वो डिलीटेड है, तो गेम्यूल फॉर्मेशन नहीं करना है, बडिंग नहीं करना है, ये टॉपिक्स भी नहीं पढ़ने हैं, इनके Diagrams भी नहीं पढ़ने हैं, ओके, ये भी नहीं करना है, ये बॉक्स भी नहीं करना है। अब बारी आती है सेक्सुअल Reproduction in Animals की। तो ये जो टॉपिक है यहाँ से आपके टॉपिक्स इंपॉर्टेंट स्टार्ट होते हैं और इन टॉपिक से रिलेटेड जो Diagrams होंगे वो हमको प्रैक्टिस करने होंगे। तो देखो टू पॉइंट टू में जो पहला डायग्राम दिया गया है आपको can you recall के बॉक्स में, ये आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो पहले टेंथ स्टैंडर्ड में, तो आपको ये सारी लेबलिंग्स पता होनी चाहिए। अगर आपने अब तक हमारी वीडियो नहीं देखी है तो GYAN LAB चैनल पर जाओ, प्लेलिस्ट सेक्शन सर्च करो और वहाँ पर ये सेकेंड चैप्टर की वीडियोस देखो। मैंने बहुत मेहनत करके बहुत अच्छे से ये वीडियोस रिकॉर्ड की है और इस डायग्राम की मैंने सारी लेबलिंग ऑलरेडी अपने वीडियो में अपडेट की है। तो लेबलिंग्स देखने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए आप हमारी वीडियो देखो, आपको सारे आंसर मिल जाएंगे। तो ये डायग्राम आपको एक बार देख कर जाना है, ओके, ये डायग्राम आपको एक बार देख कर जाना है, it is important. अब इस चैप्टर का जो सबसे पहला V V I M P question है, मतलब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो है ये, यहाँ पर बाद में आते, पहले देखो ये जो एल एस है, एल एस यानी कि लेटरल सेक्शन ऑफ टेस्टिस, मतलब आपका जो टेस्टिस होता है उसको जब आप ऐसे साइड से कट करोगे, ये टेस्टिस है, इसको जब आप ऐसे बीच में से कट करोगे तो ये दो पार्ट ऐसे दिखाई देंगे। तो लेटरल सेक्शन हमको दिखाया गया है। तो ये जो लेटरल सेक्शन ऑफ टेस्टिस है, ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है, इसको आपको प्रैक्टिस करके जाना है, बहुत ही ज़्यादा डिटेल डायग्राम है। अगर ये डायग्राम कर लिया तो थियोरी नहीं पढ़नी पड़ेगी क्योंकि डायग्राम में पूरी थियोरी कवर हो जाएगी। तो एक ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है और ये डायग्राम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। देखो इंपॉर्टेंट और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट में क्या फ़र्क होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वाले जो क्वेश्चन होते हैं इसको प्रैक्टिस करना कंपलसरी है कम से कम टेन टाइम्स। ये डायग्राम कम से कम आपको कितने टाइम प्रैक्टिस करके होने चाहिए, टेन टाइम्स। जो भी V V I M P वाले Diagrams होते हैं उनको आपको टेन टाइम्स प्रैक्टिस करना पड़ता है, और जो I am P वाले Diagrams होते हैं उनको आप टू टू थ्री टाइम्स भी अगर प्रैक्टिस कर लोगे, उनकी खाली लेबलिंग आपको अच्छे से याद होनी चाहिए तो भी काम चल जाता है। तो V V I M P वाले क्वेश्चंस को टेन टाइम्स ड्रॉ करके प्रैक्टिस करना है लेबलिंग के साथ, और I am P वाले क्वेश्चंस को तीन चार बार भी ड्रॉ किया तो it is more than sufficient. So first diagram, ये हर साल एवरी ऑल्टरनेट ईयर ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता है, टी एस ऑफ टेस्टिस आता ही आता है।
ओके, ऑल राइट, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट डायग्राम की तरफ। अभी नेक्स्ट डायग्राम हमको कौन सा बताया गया है यहाँ पे, ये भी मैंने ड-, इसके भी लेबलिंग्स बताए हैं, ये भी करो, जिसके जिसके ऊपर मैं टिक कर रही हूँ वो सारे Diagrams एक बार देखने हैं। जहाँ पर वी वी I am P लिखूंगी वो डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ ये देखो टी एस ऑफ ओवरी, ये डायग्राम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपको ये डायग्राम स्पेसिफिकली ड्रॉ करने नहीं बोलेंगे, लेकिन ये डायग्राम दिया होगा और ऐसे बॉक्स दिए होंगे और बोलेंगे कि बताओ ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, ऐसे मतलब कोई भी लेबल का बॉक्स देकर आपको बोलेंगे कि इसको बताओ ये क्या है। तो ऐसे तीन चार लेबलिंग अगर आपको पूछ ली तो दो मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है, ये आ सकता है कि नहीं आ सकता है, डेफिनेटली आ सकता है। तो ये डायग्राम भी इंपॉर्टेंट है, not very important but हाँ मतलब it is very very important, लेकिन इसको आप तीन से चार बार प्रैक्टिस करोगे तो आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। और इसकी थ्योरी जो है, ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रही हूँ, इसकी थ्योरी जो है, थ्योरी समझना है तो मेरी वीडियो अच्छे से देखो, मैंने डायग्राम की मदद से पूरी थ्योरी बहुत अच्छे से बताई है और ये वीडियो मैंने प्रोजेक्टर पे लिया था तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। अच्छे से इस वीडियो को देखो और इस डायग्राम को प्रैक्टिस करो, आपका ये डायग्राम ऑटोमेटिकली लर्न हो जाएगा, बस इसकी स्पेलिंग्स अच्छे से प्रैक्टिस करना। अब नेक्स्ट डायग्राम आता है ग्राफियन फॉलिकल का। देखो ये ग्राफियन फॉलिकल और नीचे एक और डायग्राम आएगा, ये दोनों डायग्राम दिखने में सेम होते हैं लेकिन दोनों Diagrams को इंपॉर्टेंट है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, छोटे से सुंदर से डायग्राम है, देखो कितना छोटू सा डायग्राम है, तो ये आपको डेफिनेटली प्रैक्टिस करना है। ये पूछा जाता है एग्जाम में, ग्राफियन फॉलिकल के ऊपर अगर क्वेश्चन आया तो ये डायग्राम ड्रॉ करना है, मतलब ये थ्योरी में भी पूछा जा सकता है या सेपरेट डायग्राम में भी पूछा जा सकता है, तो आपको दोनों ही कंडीशन में ये डायग्राम याद होना चाहिए ग्राफियन फॉलिकल का। फिर नेक्स्ट बारी आती है मैमरी ग्लैंड। मैमरी ग्लैंड्स का आपको डायग्राम नहीं आएगा, मैमरी ग्लैंड्स का आपको डायग्राम नहीं पूछेंगे स्पेसिफिकली, लेकिन अगर आपको थ्योरी क्वेश्चन आया, आपको डायग्राम नहीं पूछेंगे, लेकिन अगर आपको थ्योरी क्वेश्चन आया तो थ्योरी क्वेश्चन में आपको थोड़ा बहुत लेबल करके, मतलब डायग्राम ड्रॉ करके आपने एक दो लेबल्स बता दिए तो अच्छी बात हो जाएगी, ठीक है, ओके। फिर नेक्स्ट आता है, देखो अभी तक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डायग्राम हमने कौन सा देखा, एक देखा टी एस ऑफ टेस्टिस और एक देखा टी एस ऑफ ओवरी और ग्राफियन फॉलिकल, ये तीन Diagrams अभी तक हमने देखे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये दस दस बार प्रैक्टिस करने हैं आपको ड्रॉ करके। फिर नेक्स्ट ये मेंस्ट्रुअल साइकिल का चार्ट आपको ड्रॉ करने के लिए नहीं आएगा, आपको ड्रॉ करने के लिए नहीं पूछेंगे, लेकिन इसके ऊपर थियोरी अगर आई तो, और अगर आपने ये चार्ट बना दिया तो टीचर के ऊपर एक अलग ही इंप्रेशन होता है, और इंप्रेशन अगर अच्छा रहेगा, टीचर अगर पेपर देख के खुश हो गई तो आपको फुल मार्क्स मिलने के चांसेस हैं। तो कुछ ज़्यादा है भी नहीं इस चार्ट में, अच्छे से हर एक फेस को समझो, हर एक फेस को रफली ड्रॉ करो, आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे इस क्वेश्चन रिलेटेड। तो इसके ऊपर सेपरेट डायग्राम नहीं आएगा, लेकिन इसके ऊपर थ्योरी क्वेश्चन आएगा तो आपको ये डायग्राम ड्रॉ करके बताना है। अब ये diagram spermatogenesis very very important. देखो अभी तक हमने तीन Diagrams देखे थे very very important, histology of testis, histology of ovary and Graafian follicle. उसके बाद ये फोर्थ इंपॉर्टेंट डायग्राम है स्पर्मेटोजेनेसिस का। ये हर साल या तो एंट्रेंस में पूछते हैं या तो बोर्ड एग्जाम्स में पूछते ही पूछते हैं, कंफर्म पूछते हैं। मतलब आपको ऐसा कोई एक डायग्राम दे देंगे और ऐसे बॉक्स बना के देंगे और बोलेंगे इसका लेबलिंग बताओ, इधर पे क्या आएगा, या बोलेंगे इसका लेबलिंग बताओ ये क्या है। तो ये डायग्राम कंफर्म करना है, this is very very important diagram. Video बहुत लंबी हो रही है, फटाफट बता देती हूँ मैं आगे का पार्ट भी।
हाँ, ये आता है सबसे फेवरेट, टीचर्स का फेवरेट क्वेश्चन है ये, स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म। ऐसा हो ही नहीं सकता, मैं ना 200% गारंटी के साथ बोल रही हूँ, ऐसा हो ही नहीं सकता कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन ना आए। या तो इसका सेपरेट डायग्राम देने के देंगे वो लोग, या तो बोलेंगे स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म एक्सप्लेन करो, उस थ्योरी आया तो भी आपको ये डायग्राम ड्रॉ करके बताना है, और अगर सेपरेट डायग्राम पूछा तो भी आपको ये डायग्राम ड्रॉ करके बताना है। मतलब ये बोर्ड वालों का ना फेवरेट क्वेश्चन है स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म, तो इसको तो मैं लिखूंगी very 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 important question. तो देखो पांच important Diagrams कौन से कौन से हो गए, histology of testis, histology of ovary, Graafian follicle, फिर ऊपर अभी हमने देखा स्पर्मेटोजेनेसिस का साइकिल, ये स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म, फिर उसके बाद आता है ये देखो ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको प्लीज़ अच्छे से प्रैक्टिस करना। और फिर आता है ऊजेनेसिस। ऊजेनेसिस का भी सेम जैसे स्पर्मेटोजेनेसिस था वैसे बॉक्स देके इसका भी लेबलिंग आपको पूछ सकते हैं, तो ये डायग्राम भी आपको अच्छे से याद होना चाहिए। इसका दो तीन बार प्रैक्टिस कर लो, अपने आप याद हो जाएगा। इसकी थियोरी मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन की है, तो मेरी वीडियो ज़रूर देखना। हाँ, तो देखो ग्राफियन फॉलिकल के जैसा ये डायग्राम दिखाई दे रहा है, तो ग्राफियन फॉलिकल या अनफर्टिलाइज्ड एग दोनों में से कोई एक ना एक डायग्राम आपको पूछा जा सकता है। तो मेक श्योर कि आप ये डायग्राम अच्छे से देखो और इसको भी प्रैक्टिस करो। This is also very very important question, इसको निग्लेक्ट नहीं कर सकते। अगर आपको ओवम से रिलेटेड थ्योरी क्वेश्चन आता है तो आपको ये डायग्राम कंपलसरी ड्रॉ करना पड़ेगा। तो अभी तक हमने कौन से कौन से इंपॉर्टेंट डायग्राम देखे, histology of testis, histology of ovary, Graafian follicle, spermatogenesis, structure of sperm, very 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 important question, and then unfertilised egg और ओवम। देखो आपको ना पूरे Biology में जो पंद्रह चैप्टर्स हैं, पंद्रह सोलह जितने भी चैप्टर हैं, स्टार्टिंग के कुछ चैप्टर्स में ही Diagrams हैं, सब चैप्टर में डायग्राम है भी नहीं। तो अगर पूरी बुक का आप कैलकुलेट भी करो तो तीस से चालीस, तीस चालीस भी मैंने बहुत ज़्यादा बोल दिया, तीस Diagrams ही आपको प्रैक्टिस करने होंगे, जो कि बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। Diagrams प्रैक्टिस कर लोगे तो Biology में अस्सी में से पचहत्तर मार्क्स कंफर्म आएगा। ओके, ऑल राइट। हाँ, अब बारी आती है प्रोसेस ऑफ फर्टिलाइजेशन की। इसका आपको सेपरेट डायग्राम नहीं बोलेंगे, आपको इसका डायग्राम नहीं बोलेंगे, लेकिन बोल सकते हैं कि ये डायग्रामेटिकली एक्सप्लेन करके बताओ। क्या बोलेंगे, ये डायग्रामेटिकली एक्सप्लेन करके पूछ सकते हैं, तो आपको ये डायग्राम बनाने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर डायग्रामेटिक एक्सप्लेनेशन बोला है तो डायग्राम बताओ, अगर थ्योरी आया है फर्टिलाइजेशन प्रोसेस के ऊपर तो भी ये डायग्राम थोड़ा-थोड़ा करके बताओ, डायग्राम की मदद से थ्योरी एक्सप्लेन करो, फुल मार्क्स मिलेंगे। तो इसका स्पेसिफिक डायग्राम नहीं आएगा, लेकिन डायग्रामेटिक एक्सप्लेनेशन पूछ सकते हैं, ठीक है। और आगे नेक्स्ट अब आता है आपका कौन सा डायग्राम, हाँ ये ब्लास्टुलेशन वाला, स्टेजेस ऑफ ब्लास्टुला जो है, इसका भी थ्योरी ही आएगा। इसका आपको डायरेक्ट नहीं पूछेंगे डायग्राम ड्रॉ करने के लिए, इसका थ्योरी क्वेश्चन आएगा तो उसमें ही आपको डायग्राम ड्रॉ करना है। या ऐसा दे सकते हैं कि आपको ये डायग्राम दिया और बोला है कि ये कौन सा स्टेज है वो बताओ, मतलब सेल स्टेज पूछ सकते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं आपको, ठीक है।
अब आता है बात लेट गैस्ट्रुला का, तो ये डायग्राम आपको आ सकता है। This is important diagram. ये डायग्राम आपको प्रैक्टिस करना है तीन से चार बार और इसकी लेबलिंग्स आपको ध्यान रखनी है। एग्जाम में सिर्फ डायग्राम आएगा और आपको लेबल्स करने के लिए बोल सकते हैं, तो ये डायग्राम का लेबलिंग आपको अच्छे से याद होना चाहिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट बात आती है ये प्लेसेंटा की। देखो वैसे तो प्लेसेंटा का डायग्राम पूछाएगा नहीं, वैसे पूछेगा नहीं, लेकिन अगर ड्रॉ करने बोला भी, मतलब अगर थ्योरी क्वेश्चन आ गया प्रेगनेंसी के ऊपर, प्रेगनेंसी के ऊपर क्वेश्चन आया तो ये ड्रॉ करना है। और क्या ड्रॉ करना है, टिश्यू बना दो, टिश्यू के पास इधर पे ब्लड वेसल्स बना दो और ब्लड वेसल्स के साइड में यहाँ पर ऐसे एक छोटा सा फीटस बना दो और फीटस का और मदर का टिश्यू कनेक्टेड है, ये अम्बिलिकल कॉर्ड बना दो और दो चार लेबलिंग कर दो, आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। कम से कम चार लेबलिंग्स करनी है, ठीक है। तो प्लेसेंटा का भी डायग्राम प्रैक्टिस कर लेना। ये डायग्राम आपको कतई नहीं पूछेंगे, इसका फेज़ आपको पूछ सकते हैं कि ये कौन सा स्टेज है और ये कौन सा स्टेज है, ऐसे स्टेजेस आपको पूछ सकते हैं, पर डायग्राम कभी नहीं पूछेंगे। एक बार सिर्फ नज़र मार के जाना, किसी भी डायग्राम को ऐसा नहीं है कि मैं देखूँ ही ना, हर एक डायग्राम को देखो, आंखें दी हैं भगवान ने तो हम उसका इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि हम भगवान को thank you बोलना चाहते हैं for giving all the organs healthy organs. तो हम क्या करेंगे, हम सिर्फ डायग्राम को एक बार देखेंगे कि अच्छा ये स्टेज वन में ऐसा दिखता है, स्टेज टू में ऐसा दिखता है। तो हर एक डायग्राम को देखो, लेकिन जो V V I M P questions हैं उन Diagrams को पाँच दस बार ड्रॉ करके प्रैक्टिस करो। इसको ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है, इसको ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसको एक बार देख कर जाना, ठीक है। और फिर नेक्स्ट आता है आपका आ, ये बर्थ कंट्रोल्स के बारे में। तो इनका Diagrams आपको नहीं पूछेगा, अगर इनसे रिलेटेड थ्योरी Questions आया तो आपको सिर्फ मतलब ऐसे बेसिकली ऐसे टी लाइक स्ट्रक्चर बना देना और बोल देना है कि ये कॉपर टी है या जो भी है, तो ऐसे आपको इसका बेसिक रफ डायग्राम आपने बनाया तो भी चलेगा। यहाँ पर इनका भी Diagrams नहीं आएगा, इन Questions का भी डायग्राम नहीं आएगा, लेकिन आपको डायग्राम दे के बोलेंगे कि ये कौन सा प्रोसेस है, नाम पूछेंगे कि ये कौन सा प्रोसेस है और ये कौन सा प्रोसेस है। ये मेल का जब वास डिफरेंस कट करके रख देते हैं तो कौन सा प्रोसेस होता है और ये कौन सा प्रोसेस होता है। तो ट्यूबेक्टोमी, वेसेक्टोमी आपको वो उस हिसाब से याद रखना है, ठीक है। तो डायग्राम का लेबलिंग आपको पूछा जा सकता है। ये डायग्राम भी आपको नहीं पूछेंगे, अगर थ्योरी पूछा, वैसे ये क्वेश्चन आता नहीं है, एक बार रीड करके जाना, थ्योरी पूछा तो डायग्रामेटिकली बता देना। तो इस चैप्टर में से, हाँ ये टेबल इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इस चैप्टर में से हमने कौन से कौन से Diagrams इंपॉर्टेंट देखे, histology of testis, histology of ovary, structure of Graafian follicle, structure of ovum, structure of sperm, very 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 important, spermatogenesis, oogenesis, ठीक है। तो ये छः से सात डायग्राम है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो एक्सरसाइज की अगर हम बात करें तो यहाँ से कुछ भी डिलीटेड नहीं है, यहाँ से आपको सब कुछ पढ़ना है। क्वेश्चन नंबर थ्री में भी आपको सब कुछ पढ़ना है। क्वेश्चन नंबर फोर का फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड क्वेश्चन डिलीटेड है।
मैंने सेपरेटली डिलीटेड Questions की वीडियो बनाई है, आपको यूट्यूब पर जाना है और सिर्फ सर्च करना है GYAN LAB deleted Questions Biology part 1, आपको पूरे पार्ट 1 के चैप्टर्स के डिलीटेड क्वेश्चन की वीडियो मिल जाएगी। देखो मैंने बोला था ना सब टीचर का स्पर्म का स्ट्रक्चर फेवरेट होता है, तो इधर देखो यहाँ पर ऑलरेडी स्पर्म का स्ट्रक्चर दिया गया है और लेबलिंग्स करने के लिए बोली गई है। तो अगर आपको डायग्राम याद रहेगा तो आप आराम से इसकी लेबलिंग कर लोगे। तो इस पूरे एक्सरसाइज में से सिर्फ ये दो Questions डिलीटेड है, बाकी कुछ भी डिलीटेड नहीं है, आपको सब कुछ पढ़ना है एक्सरसाइज में से। तो ये थे आपके दो चैप्टर्स, और दोनों चैप्टर्स में जो जो important Diagrams है, जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैंने उसके बारे में बात की है। जैसे जैसे हम लाइव आएंगे, 8 फरवरी से हम लाइव आने वाले हैं आपका रिवीजन सीरीज स्टार्ट करने के लिए, ठीक है। रिवीजन सीरीज कैसे स्टार्ट होगा, उसका टाइमिंग क्या होगा, ये सब कुछ जानने के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पर सर्च कीजिए GYAN LAB, आप ऑटोमेटिकली आपको GYAN LAB ग्रुप मिल जाएगा, वो ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ हम सारे इंस्ट्रक्शंस डालते हैं, ठीक है। आई होप हम जो टे-, सैटरडे का टेस्ट सीरीज़ चालू किया है हमने, उससे आपको बहुत मदद मिल रही होगी। फिजिक्स और बायो दोनों का एक एक चैप्टर का हम टेस्ट सीरीज़ डालते रहते हैं एवरी सैटरडे। तो पढ़ते रहो अच्छे से, रिवीजन करते रहो, जो वीडियोस हमने प्रोवाइड किए हैं वो देखते रहो। हम जल्द से जल्द पोर्शन कवर करने का मैक्सिमम ट्राई कर रहे हैं। आप हमें सपोर्ट करते रहो, चैनल को जितना हो सके उतना फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, और अच्छे मार्क्स चाहिए मुझे सबके बोर्ड एग्जाम्स में, ठीक है। Thank you, see you soon, stay tuned.